आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, निम्न प्रश्नों में श्रृंखला की छूटी हुई आकृति दी गई उत्तर आकृतियों में से चुनिए। तो उत्तर आकृतियां हमारे पास चार दी गई हैं। पहली उत्तर आकृति ये दी गई है, दूसरी उत्तर आकृति ये दी गई है और इसके साथ साथ तीसरी उत्तर आकृति और चौथी उत्तर आकृति। तो चार उत्तर आकृतियां हमें दी गई हैं। इन चारों उत्तर आकृतियों में से इस प्रश्न आकृति के बाद क्या आएगा हमें बताना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं किस तरह का यहाँ पर एक भाग दिया गया है हमें। ये दिया गया है एक वर्गाकार भाग इस तरह से। इस वर्गाकार भाग में हमें ये आकृतियां बैठानी है। तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं कि यहाँ पर सबसे अंदर क्या है, यहाँ पे सबसे अंदर क्या है, एक त्रिभुज है जो सबसे अंदर है। अब वो अंदर से दूसरे नंबर पे आ चुका है। अब वो अं-, यहाँ पर अगर देखते हैं तो अंदर से तीसरे नंबर पर आ चुका है। अब अगर आगे आएगा तो अंदर से चौथे नंबर पर एक त्रिभुज आएगा, यानी आप कह सकते हैं कि सबसे बाहर एक त्रिभुज रहा होगा। तो सबसे बाहर एक त्रिभुज किसमें है, चारों के चारों ऑप्शंस में है, तो अभी चारों हो सकते हैं। अब हम देखते हैं कि अंदर से दूसरे नंबर पर क्या था, दूसरे, अब हमें पैटर्न मिल गया कि ये बाहर की साइड बढ़ते हुए चले जा रहे हैं। अब हमारे पास एक वर्ग था, तो ये वर्ग यहाँ से तीसरे नंबर पर है, यहाँ पर चौथे नंबर पर है। अब वापस कहाँ चला जाएगा, सबसे अंदर चला जाएगा। और सबसे अंदर अगर हम देखते हैं तो वर्ग हमें दूसरे ऑप्शन में मिलता है। अब हमें अगर वर्ग बनाना है सबसे अंदर तो कौन से ऑप्शन में होगा, दूसरे ऑप्शन में होगा। ये बहुत छोटा सा वर्ग हमारे पास आ जाएगा, कुछ कुछ इस तरह से एक छोटा सा वर्ग हमारे पास यहाँ आ जाएगा अगर हम बनाना चाहते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि वर्ग के बाद यहाँ पर अगर हम देखते हैं तीसरे नंबर पर एक वर्त है, तो यहाँ पर ये चौथे नंबर पर रहा होगा, फिर ये पहले नंबर पर रहा होगा। दूसरे नंबर पर वर्ग कहाँ है, ये देखो दूसरे नंबर पर वर्त हमें यहाँ पर मिल जाता है। इसी तरह हमारे पास ये दूसरी आकृति है, तो हम कह सकते हैं कि ये एक बढ़ते हुए क्रम में आकृति को लगाया गया है। यहाँ पर अंदर से पहली है तो इसमें दूसरी, इसमें तीसरी, इसमें चौथी रही होगी। अगर दूसरी है तीसरी, चौथी, पांचवी, और इस तरह से एक चित्र को पूरा किया गया है। तो हम कह सकते हैं कि इसका आंसर जो रहा होगा वो ऑप्शन दूसरा रहा होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।